बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to A A C I dot P K course पढ़ रहे हैं जी हम एम एस वर्ड। तो आज हमारा लेक्चर नंबर फोर्टीन है कि mail merging and envelope designing. Mail merging and envelope designing basically क्या है कि आप देखते हैं अक्सर इंस्टीट्यूट्स वालों ने आपको ईमेल्स या जो है लेटर आपको भेजने होते हैं। अक्सर यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में जब स्टूडेंट्स को इनविटेशन लेटर्स भेजने होते हैं उनकी कॉन्वोकेशन वगैरह के लिए, तो ऐसे लेटर्स लिखे जाते हैं। तो हर स्टूडेंट का अलग अलग लेटर कंपोज नहीं किया जा सकता कि जिसमें हर स्टूडेंट का अलग नेम और वगैरह वगैरह डिटेल्स उसकी लिखा जाए। तो इसके लिए वो एक टेम्पलेट बना लेते हैं और उसको डेटाबेस के साथ कनेक्ट करके आपको मेल मर्जिंग का काम सिखाया जाता है, जिससे ये होता है कि एक बार आपको लेटर लिखना पड़ता है और बाकी जो स्टूडेंट्स के नेम है वो खुद ब खुद आ जाते हैं। तो चलते हैं जी एम एस वर्ड की तरफ और वहाँ जाके मैं आपको सिखाती हूँ कि किस तरह मेल मर्जिंग की जाती है। मेल मर्जिंग थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टॉपिक है, लेकिन अगर आप इसको गौर से समझेंगे तो इतना मुश्किल नहीं है। ये मैंने आपके सामने एक लेटर जो है मैंने टेम्पलेट नेट से लिया है और मैंने आपके सामने लिख दिया है। आप ज़ाहिर है जब खुद करेंगे तो इसका इसकी नवैयत डिफरेंट होगी, लेटर की नेचर जो है डिफरेंट होगी। ठीक है, ये है जी रेसिपेंट नेम, एड्रेस और ये title, first name and last name. अब ये जो ये है योर नेम, योर सिग्नेचर, ये तो हम जाहिर है ये सेंडर तो एक ही होगा। बेसिकली मसला किसका होता है? रिसीवर का। तो रिसीवर की तीन चीज़ें हैं यहाँ पे, रिसीवर का नेम, रिसीवर का एड्रेस और यहाँ पे रिसीवर का फुल नेम। तो इसको करने का क्या तरीका होता है ये देखें जी, ये हमारे पास लिखा हुआ है स्टार्ट मेल मर्जिंग। तो हम इसमें किससे स्टार्ट करेंगे? लेटर से, क्योंकि हमने क्या लिखा हुआ है? लेटर लिखा हुआ है। ठीक है, उसके बाद मेल मर्जिंग हमने स्टार्ट कर ली लेटर से। Step by step mail merging कर लेते हैं, उससे हमें ज़्यादा आसानी हो जाएगी। ये हमारे पास स्टेप बाय स्टेप आ गया, ओके, लेटर सिलेक्ट कर लिया, नेक्स्ट स्टेप करते हैं। अब उन्होंने पूछा है कि आपने इस जो आपने डॉक्यूमेंट ओपन किया इसमें मेल मर्जिंग करनी है किसी और डॉक्यूमेंट में? हमने इसी पे करनी है जिस पे हमने यानी जो ओपन किया हुआ डॉक्यूमेंट। नेक्स्ट उन्होंने कहा है कि use an existing list, existing list use करनी है या आउटलुक के कॉन्टैक्ट्स को यूज़ करना है या न्यू लिस्ट बनानी है। अभी न्यू लिस्ट बनाते हैं, जब इन्वेलप्स का सिखाऊंगी तो तब हम एग्जिस्टिंग लिस्ट यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे क्रिएट करते हैं, लिस्ट क्रिएट करनी है यहाँ पे अपने स्टूडेंट्स की। ठीक है, ये बहुत सारे आपके पास कॉलम्स आ गए हैं, आप देख रहे हैं। तो बेसिकली हमें ये सारे के सारे कॉलम्स नहीं चाहिए, हमें इसमें से कुछ कॉलम्स चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है ना, रिसिपिएंट नेम जो होगा वो इसका मिक्सचर होगा। तो कंपनी नेम वाला कॉलम हमें नहीं चाहिए, हम डिलीट कर देंगे। ओके यस, हमें डिलीट करना है।
Address line one, address line two, ये होता है कि अगर बहुत लंबा एड्रेस है ना आपका तो आप दो लाइनों में लिखते हैं, इसको लिखा रहने दें। सिटी को भी आप डिलीट कर दें क्योंकि हम एड्रेस में इसको कवर कर लेंगे, इसको भी आप डिलीट कर दें, स्टेट को, जिप कोड को। अभी के लिए हम एड्रेस लाइन भी एक ही रहने देते हैं, बाद में अगर आप फर्दर इसको वाकई इम्प्लीमेंट करेंगे तो ज़ाहिर है फिर इसके लिए प्रोसीजर चेंज होगा। ओके, मैंने यहाँ पे जो मुझे चाहिए था, क्या क्या चाहिए था मुझे, मुझे नेम चाहिए था और मुझे जो है टाइटल चाहिए था, एड्रेस चाहिए था। अच्छा जी, अब यहाँ पे देखें, अगर आपने कोई ऐड करनी है आप उसको ऐड कर लें। यहाँ पे मैं एक फील्ड ऐड कर लेती हूँ नेम वाली, वो मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ कि जो शुरू पे रेसिपेंट नेम है ना वो एक ही हो, मतलब उसमें पूरा नाम हम लिखें, हम दो, हमें दो दफ़ा वहाँ पे ना लिखना पड़े। तो इसको हम सबसे ऊपर ले जाएंगे, मूव अप, यहाँ से हम इसको नेम को मूव अप कर लेंगे। उसके बाद हम एड्रेस लाइन पे देखेंगे, एड्रेस लाइन हमारी जो है हम इसको रीनेम करके एड्रेस ही कर लेते हैं, लाइन नंबर नहीं, ठीक है, इसको सिंपली एड्रेस रहने देते हैं। ओके, इसको भी हम अप मूव कर लेते हैं, तरतीब से हम अपने जो हैं उनको असाइन कर देते हैं कॉलम्स को। ओके, ये देख लें आपके सामने पांच कॉलम बन गए। सबसे पहले नेम मैंने लिख दिया सादिया। टाइटल बेसिकली क्या है जी, जो मिस्टर एंड मिसेज या ऐसा कुछ हम मिस्टर मिस ऐसा कुछ लिखते हैं ना, नाम मैंने लिख दिया जी सादिया फारूक। ओके, सादिया उसका फर्स्ट नेम हो गया और फारूक उसके उसका सेकंड नेम हो गया। एड्रेस मैंने अभी छोटा से लिख दिया जी लाहौर। और टाइटल उसका क्या है सादिया का, मिस, ठीक है। और फर्स्ट नेम क्या है सादिया का, सादिया। और जो है सादिया का लास्ट नेम वो क्या है, फारूक, ठीक है। ये हमारे पास जो है एंट्री हो गई। इसको हमने अब न्यू एंट्री करनी है तो यहाँ से न्यू एंट्री कर लेंगे हम, यहाँ पे कोई और एंट्री कर लेंगे, अली अहमद, ठीक है। अली अहमद जी हमारे गुजरांवाला, हम इनका एड्रेस कर लेते हैं। इनका टाइटल क्या है जी, मिस्टर हैं ये, और इनका फर्स्ट नेम है अली, इनका लास्ट नेम है अहमद, ठीक है। अभी के लिए दो एंट्रीज आपको करके दिखा रही हूँ। ओके, यहाँ पे वो कह रहा है कि लिस्ट को सेव कर लो, हमने लिस्ट का नेम हम नेम रख लेते हैं, ठीक है।
ये लिस्ट हमारी कहाँ पे सेव हो रही है आप ऊपर एड्रेस में देख सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स में जाके माय डाटा सोर्सेज में सेव हो रही है। ओके, इसको सेव कर लिया। ओके, सेव हो गई हमारी लिस्ट। अब हमने यहाँ से जा, यहाँ से अगर हमने एडिट करनी है लिस्ट तो हम एडिट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, ये वाली जगह पे, और यहाँ पे हमने इंसर्ट मर्ज फील्ड पे क्लिक करना है। इंसर्ट मर्ज फील्ड से यहाँ पे हमने नेम क्लिक करना, यानी इंसर्ट करना है। इसको आप रेज कर दें जो बाकी वाली हमने लिखा हुआ है सारा जो भी। और यहाँ पे आपने एड्रेस की जगह पे इंसर्ट करनी है कौन सी फील्ड, एड्रेस की, ठीक है, एड्रेस की फील्ड इंसर्ट हो जाए। और ये जो इस सारी की जगह पे हमने अब तीन फील्ड्स इंसर्ट करनी है, वो कौन कौन सी हैं। सबसे पहले तो उसका टाइटल, टाइटल के बाद हम फुल स्टॉप लगाते हैं, मिस्टर और मिसेस के बाद थोड़ा सा फुल स्टॉप लगता है, उसके बाद स्पेस, स्पेस के बाद उसका फर्स्ट नेम, फिर स्पेस और उसके बाद उसका लास्ट नेम, ठीक है। ये हो गया अब मेल मर्जिंग। अब यहाँ से करेंगे प्रीव्यू रिजल्ट्स। प्रीव्यू रिजल्ट्स करने के बाद ये देखें आप, नेम की जगह सादिया फारूक आ गया, उसकी एड्रेस की जगह लाहौर आ गया, और ये जी उसका टाइटल और उसका नेम पूरा। अब यहाँ से आप आगे आगे करते जाएं तो मतलब हमारे पास अभी टू रिकॉर्ड्स हैं, आपके पास जितने भी रिकॉर्ड्स होंगे वो यहाँ पे इंसर्ट हो जाएंगे। ये होगी जी फिनिशिंग। यहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा था, ख़त्म हो गया ये वाला काम। अब हमने करना है क्या जी, एक न्यू डॉक्यूमेंट बनाना है, ठीक है। ब्लैंक डॉक्यूमेंट मैंने क्रिएट किया। यहाँ पे मैं गई दोबारा से मेलिंग वाले ऑप्शन में, सॉरी मेलिंग, मेलिंग वाले ऑप्शन में मैं आई, यहाँ से मैंने इन्वेलप बना लिया। अब मुझे मेल मर्जिंग शुरू करनी है, किसके साथ, इन्वेलप के साथ। इन्वेलप के यहाँ पे जो है वो सेंडर का एड्रेस होता है और नीचे जो है रिसीवर का एड्रेस होता है यहाँ पे, ठीक है। इसको अभी के लिए आप ऐसे रहने दें, आप यहाँ से मेल मर्जिंग इन्वेलप स्टार्ट कर लें या वहाँ से कर लें, एक ही बात है। ओके कर दिया, आप दे देखें आपका जो है पेज उसका साइज जो है वो चेंज हो गया। ये रिसीवर का एड्रेस, यहाँ आप कहीं भी ये देखेंगे, यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे सेंडर का एड्रेस शुरू होता है। रिसीवर कोई भी है आपका, सॉरी AACI.pk institute आपका रिसीवर है, सॉरी सेंडर है, और ये आपका रिसीवर है। यहाँ पे आपने दोबारा से जाना है सिलेक्ट रेसिपिएंट, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, use existing list. Existing list हम यूज करेंगे जो हमने बनाई थी। ये हमारे कहाँ पे सेव हुई थी, डॉक्यूमेंट्स में जाके, ठीक है, माय डाटा सोर्सेज में हमारी ये नेम नाम से एक लिस्ट थी, इसको ओपन कर लिया, ठीक है। अब ओपन करके इंसर्ट फील्ड, तो सबसे पहले हम इसको लिखने का क्या हम करते हैं, सिंपली बस टाइटल, टाइटल के बाद फुल स्टॉप, फुल स्टॉप के बाद उसका फर्स्ट नेम, फिर थोड़ी सी स्पेस, फिर उसका लास्ट नेम, ठीक है, और फिर एंटर प्रेस करके हम उसका एड्रेस लिख देते हैं। यहाँ पे पूरा नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हो गई जी हमारी मेल मर्जिंग। यहाँ पे अब जब हम प्रीव्यू रिजल्ट्स करेंगे तो ये देखें मिस सादिया फारूक फ्रॉम लाहौर, और जब नेक्स्ट रिजल्ट देखेंगे मिस्टर अली अहमद फ्रॉम गुजरांवाला। ये थोड़ा सा थोड़ा सा टफ टॉपिक था, लेकिन आप चाहें तो आपको बहुत जल्दी इसकी आसानी से समझ आ सकती है, इतना भी मुश्किल नहीं था, ठीक है। ये हमारी अगर हमने लिस्ट को एडिट करना है, ये रहा जी एडिटिंग का तरीका। यहाँ से आप इसको सिलेक्ट करें, ठीक है, डाटा सोर्सेज में, और एडिट पे क्लिक करें। ओके सॉरी, प्रोसेस उस ये हमने इस वाले रिकॉर्ड को सिलेक्ट करके यहाँ से सिलेक्ट किया। Just a minute, let me check. Okay sorry, वो ये मसला था कि हमने क्रिएट इसमें की थी लिस्ट और यूज़ हम वहाँ पे कर रहे थे, तो वो कह रहा था कि आपने ये जो है वो पहले से जो किसी और डॉक्यूमेंट में ये यूज़ हो रही है आपकी लिस्ट, तो इस वजह से अभी उसको एडिट नहीं कर सकते। अब मैंने उसको क्लोज़ किया है, तो अब ये देखें यहाँ से मैं एडिट करूँगी, इस वाले को डाटा सोर्सेज में इसको सिलेक्ट करूँगी, तो ये जी मेरे पास पूरी की पूरी जो है लिस्ट आ गई। यहाँ से न्यू एंट्री कर सकती हूँ मैं, न्यू एंट्री करूँगी तो ये लाइन बन जाएगी। कोई एंट्री डिलीट करनी है तो मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा। अच्छा, ये जो मैंने न्यू को जगह बनाई थी उसको तुम डिलीट कर दो, उसने डिलीट कर दिया। उसके अलावा ये जी सॉर्टिंग, सॉर्टिंग क्या होता है कि अलाइन करना। मैं फॉर एग्जांपल यहाँ से सिलेक्ट करती हूँ कि एड्रेस में जो है वो गुजरांवाला वाले जो स्टूडेंट्स हैं मुझे सिर्फ वो शो हों, बाकी ना शो हो। तो ओके, तो ये देखें जी एक बंदा गुजरांवाला का मुझे शो हो गया। ये एरो का कलर चेंज होना ये शो कर रहा है कि इस पे फिल्टर लगा हुआ है। ये था जी आज का थोड़ा सा टफ टॉपिक, होपफुली आपको समझ आई होगी और आपने एंजॉय किया होगा। Thank you so much.